हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope you guys are doing absolutely fine. आज बच्चा पार्टी हम लोग करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का चैप्टर Mother's Day. तो यार ऑलरेडी इससे पहले के जो चैप्टर्स हैं आपके the summer of the beautiful white horse and the address, ये मैं आप लोगों को करा चुकी हूँ along with the most important question answers. ठीक है, उसका पीडीएफ भी मैं टेलीग्राम पे भेज चुकी हूँ। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो जस्ट इन केस अगर आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पीडीएफ चाहिए होता है। इसी के साथ साथ जो आपकी दूसरी बुक है जिसमें चैप्टर नंबर वन है the portrait of a lady, उसके भी मैं आपको दो से तीन चैप्टर्स करा चुकी हूँ। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं Mother's Day. ये जो पूरी की पूरी वीडियो है ये मैं आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बना रही हूँ, यानी कि एग्जाम स्पेशल है, चाहे फिर वो आपका हाफ ईयरली हो या फिर आपका फाइनल एग्जाम हो। Mother's Day आप सभी को पता है कि एक प्ले लिखा गया है और ये आपकी बुक्स में ना काफ़ी ज़्यादा बड़ा दिया हुआ है, है ना, काफ़ी ज़्यादा खींच रखा है इस प्ले को। ठीक है, बहुत ही सुंदर प्ले है, बहुत ही लाइट प्ले है, इतना कुछ डिफिकल्ट प्ले नहीं है, बट बहुत ही ज़्यादा लंबा है। तो मैं समरी नहीं बोल सकते कि मैं आपको जस्ट समरी दूंगी, नहीं, मैं आपको इसको एक इंपॉर्टेंट तरीके से समझा दूंगी कि इसके अंदर बात क्या चल रही है, और साथ ही साथ मैं आपको कराऊंगी बेटा जी इसके थोड़े से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स, थोड़े से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर्स जो पहले के एग्जाम्स में भी पूछे जा चुके हैं, और इसकी पीडीएफ मैं आपको दे दूंगी टेलीग्राम पे। अगर आप लोगों को कोई डाउट भी आता है लेक्चर्स में तो टेलीग्राम पे जो हमारा ग्रुप है आप लोग उस पर टेक्स्ट करके मुझसे क्लियरली पूछ सकते हो या कॉमेंट कर सकते हो। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं बच्चों Mother's Day. अब आप सबसे पहले ये समझो मोटा मोटा कि इस प्ले में ना पांच मेजर कैरेक्टर्स हैं। ठीक है, जैसे आप लोग बच्चा बच्चा पार्टी क्या ढूंढते हैं कि भाई ज़्यादा वीडियो ना खिंची हुई नहीं होनी चाहिए, है ना, मतलब एक ही बात को बार बार टीचर रिपीट ना करे, बिल्कुल एग्जाम पर्सपेक्टिव से हमें सीधा सीधा समझा दे। तो मैं भी बिल्कुल वैसे करने वाली हूँ, मैं बेमतलब किसी बात को खींचने नहीं वाली हूँ यहाँ पर, ठीक है, कि वीडियो लंबी हो, मैं कट टू कट तुम्हें बिल्कुल एग्जाम पर्सपेक्टिव से पढ़ाने वाली हूँ जितनी भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये समझ लो कि इस प्ले में पांच मेजर कैरेक्टर्स हैं। ठीक है, एक है मिसेस पियर्सन, पूरा नाम है मिसेस एनी पियर्सन। उसके बाद उनके हस्बैंड हैं जॉर्ज, उनका बेटा है सिरिल, उनकी डॉटर है डॉरिस, और उनकी एक नेबर है मिसेस फिट्स। ठीक है, अब पूरा का पूरा प्ले इन्हीं के इर्द गिर्द घूम रहा है। पूरे के पूरे प्ले में ना मदर्स की जो इंपॉर्टेंस है वो बताई गई है कि हम हमारी माओ को कितना अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, है ना, वो हमारे लिए कितना काम करती है एंड मतलब ऐसे ही करती है, अपनी इच्छा से करती है, और हम लोग उन्हें लीस्ट अप्रिसिए मतलब अप्रिशिएट अप्रिसिएशन भी नहीं दे पाते हैं। तो ये चीज़ इस प्ले में बहुत भारी तरीके से दर्शाई गई है कि कैसे हम लोगों को लगता है कि जो हमारी माएँ काम कर रही है ना वो तो उनका धर्म है, करो। हम लोग बिल्कुल भी ग्रेटफुल नहीं होते हैं उनके लिए कि मम्मी कपड़े प्रेस कर रही है, मम्मी खाना बना रही है। हमें लगता है कि माँ का रोल ही है, मदरली फिगर ही है कि वो किचन में खाना बनाती रहे, कपड़े प्रेस करती रहे, झाड़ू करती रहे, ये सब मदर का रोल है। बट ऐसा नहीं है, है ना। हमें ग्रेटफुल होना चाहिए अपनी माओ के लिए कि वो आउट ऑफ प्यार, आउट ऑफ केयर हमारे लिए ये सब कर रही हैं, ना कि इसलिए कि वो उनका धर्म है कि वो करे ही करें। ऑल राइट, तो पांच कैरेक्टर्स को आप लोग याद कर लो। मतलब एक फैमिली है और एक नेबर है। फैमिली में कौन है? मियाँ बीवी है मिसेस पियर्सन और उनके हस्बैंड जॉर्ज पियर्सन, उनका एक बेटा है सिरिल, बेटी है डोरिस, और एक नेबर है जिसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है मिसेस फिट्स। यही एक इंपॉर्टेंट लेडी है जो इनको, इनकी फैमिली को मज़ा चखाएगी कि कैसे तुम लोग मदर्स की इज्जत नहीं करते हो। चलो अब यहाँ पर ध्यान देना कि ये जो पूरा का पूरा प्ले है लिखा किसने है, जे बी प्रीस्टली ने लिखा, और ये कैसे रिवील करता है कि कैसे एक मम्मी के जो एफर्ट है वो उसकी फैमिली इग्नोर कर देती है। ठीक है, तो यहाँ पे मिसेस पियर्सन की जो फैमिली है, ठीक है, उसमें जो मिसेस एनी पियर्सन है वो बहुत चीज़ें करती है अपने हस्बैंड के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी बेटी बेटे के लिए, बट उनकी फैमिली किस प्रकार, किस अंदाज उन एफर्ट्स को इग्नोर करती है, ये यहाँ पर दर्शाया गया है। It narrates how the family members who work eight hour shift a day look upon her although she works for the whole day and whole week. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि जो फैमिली मेंबर्स है, जैसे उनके पति हो गए, है ना, वो तो आठ घंटे की नौकरी करके आ जाते हैं और फिर उसके बाद पूरे तरीके से अपनी बीवी पे डिपेंडेंट हो जाते हैं किसी भी काम के लिए, बट उन्हें ये नहीं दिखता कि उनकी बीवी की तो कोई वर्किंग आवर्स ही नहीं है, है ना, वो तो सुबह से लेकर शाम तक काम कर ही रही है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। जस्ट because वो घर पर है इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें काम नहीं है। सेम विद उनके बच्चों के साथ कि भाई ठीक है अपने स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, आठ घंटे करके आ जाते हैं, बट उसके बाद कंप्लीटली अपनी माँ से एक्सपेक्टेशन रखने रखते हैं। ठीक है, after all she does for them, जितना भी वो उनके लिए करती हैं, they take her for granted. वो अपनी मम्मी को क्या कर लेते हैं, फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि भाई ये तो इनका धर्म है, ये तो इन्हें करना ही करना है। They make her feel obligated to provide for them and do not even appreciate her efforts. तो वो अपनी मम्मी को क्या फील कराते हैं कि जैसे ये आपको करना ही पड़ेगा, और बिल्कुल भी अपने मम्मा के एफर्ट्स को अप्रिशिएट नहीं करते। ठीक है, <coughs> It revolves around how her friend Mrs. Fitz, who is a fortune teller, helps her earn the place and respect she deserves as the woman of the house. अब इस पूरे के पूरे प्ले में क्या बताया गया है, आप देखोगे कि कैसे जो नेबर है ना मिसेस फिट्स, ठीक है, मिसेस फिट्स क्या करती है, मिसेस फिट्स एक फॉर्च्यून टेलर है, है ना, बताती है कि आगे भविष्य कैसे होगा, एक तरीके से बोलो कार्ड्स पढ़ना, हाथ देखना, है ना, ये सब। तो एक फॉर्च्यून टेलर है वो, और वो उनकी मदद करती है क्या करने में, हेल्प करने में, उन्हें एक रिस्पेक्टेबल पोजीशन दिलवाने में अपने ही घर में। वो उन्हें रियलाइज़ कराती है कि तुम्हारे जो घर वाले हैं वो तुम्हारी इज्जत इसलिए नहीं करते क्योंकि तुम उसे करने नहीं देती हो, क्योंकि तुमने ये सब नॉर्मलाइज कर रखा है। ठीक है, और वो फिर उनकी मदद करती है उन्हें इज्जत दिलाने में। अब वो कैसे मदद करती है ये हम लोग देखेंगे। चलो, तो यहाँ से प्ले हमारा शुरू होता है, ठीक है। अब प्ले में क्या क्या है मैं आपको बताती जाऊंगी। तो प्ले शुरू होता है, दो फ्रेंड्स बैठी होती है, है ना, फ्रेंड्स मतलब वो नेबर मिसेस पियर्सन और मिसेस फिट्स आराम से बैठी होती है, एकदम एक कैंडिड कॉन्वर्जेशन, कैंडिड मतलब एक रैंडम कहीं की कॉन्वर्जेशन जो है वो कर रही होती है। और कहाँ पे बैठी होती है, मिसेस पियर्सन के ही घर बैठी होती है। यानी कि आप समझ लो कि प्ले शुरू हुआ, मिसेस पियर्सन के घर की सेटिंग है, दोनों फ्रेंड्स बैठी हुई हैं, मिसेस फिट्स मिसेस पियर्सन, ठीक है, और वो अपना बातें कर रही हैं। मिसेस फिट्स जो है वो मिसेस पियर्सन को बता रही हैं <clears throat> कि कैसे आगे होने वाला है तुम्हारा भविष्य, क्या लकी है क्या अनलकी है, और उन्हें एडवाइस भी कर रही है उसके अकॉर्डिंग। जैसे अगर हम लोग जाते हैं फॉर्च्यून टेलर्स के पास, बोलते हैं भाई बताओ आने वाला वक्त कैसा है क्या है, तो वो हमें कुछ कुछ उपाय भी एडवाइस करते हैं कि आप ऐसा करो, ये करो, वो करो। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर मिसेस फिट्स भी कर रही हैं। मिसेस पियर्सन बताती हैं उन्हें how her family members don't value her and don't appreciate whatever she does for them. तो मिसेस पियर्सन भी अपनी you know सखी से दिल की बात बोल रही है। वो बोल रही है कि यार मैं जितना भी काम कर लूँ, मेरे जो फैमिली मेम्बर्स है ना मेरी बिल्कुल भी इज्जत नहीं करते, रिस्पेक्ट नहीं करते, और मैं उनके लिए जो भी कर लूँ बिल्कुल भी अप्रिशिएशन नहीं है मेरी, है ना, अप्रिशिएट नहीं करेंगे मेरे को बिल्कुल भी कि यार देखो मम्मी ने किया। She is available for them twenty four seven. के एक माँ जो है वो ऑब्वियसली मिसेस पियर्सन जो है वो अपनी फैमिली के लिए, पति के लिए, बेटे के लिए, बेटी के लिए ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल रहती है। एंड उनके फैमिली वाले क्या करते हैं, अंदर आते हैं, ऑर्डर देते हैं, ठीक है, और thank you बोले बिना ही चले आते हैं। आएंगे, मम्मी ये कर दो, ओके बाय, मम्मी ये कर देना, ओके बाय, और आप बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करते। मिसेस फिट्स उन्हें बोलती है कि तुम अपना स्टैंड लो, है ना, you are the women of the house, ऐसा नहीं है कि तुम कोई नौकरानी हो, तुम अपना स्टैंड लो, अपने लिए खड़ी हो। बट मिसेस पियर्सन बहुत ही स्वीट है, बहुत ही इनोसेंट है, बहुत ही भोली है, कभी आवाज़ नहीं उठाती है। तो वो बोलती है नहीं नहीं, मैं अपने परिवार को तकलीफ नहीं देना चाहती, है ना, मैं नहीं चाहती मेरी फैमिली को किसी भी प्रकार का डिस्कम्फर्ट हो, तो मैं ऐसा कुछ स्टैंड वगैरह नहीं लेना चाहती, ठीक है जैसा चल रहा है सही है। She continues to handle their tantrums. Tantrums मतलब जितने भी नखरे, जितने भी बहाने होते हैं वो हैंडल करती रहती है Mrs Pearson, because she doesn't know where to begin when it comes to making them discipline. क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है वो क्या करे, कहाँ से शुरू करे। अगर बात है इन्हें डिसिप्लिन बनाने की, बात है कि इनसे इज्जत लेने की, तो वो कहाँ से शुरू करे, क्या बोले, उन्हें पता ही नहीं है। तो इसलिए जो होता है वो वैसे ही फ्लो के साथ आगे आगे बढ़ती रहती है। ये सब वो मिसेस फिट्स को बता रही है। अब मिसेस फिट्स के दिमाग में एक आइडिया आता है, वो बोलती है भैया देखो तेरे बस की तो है नहीं, है ना, सख्त बनना पड़ेगा और तू सख्त बन नहीं सकती क्योंकि तू तो बहुत ही स्वीट है, बहुत ही इनोसेंट है, भोली है, इसलिए तुझे कोई भी बना के चला जाता है। अब तुझे बनना पड़ेगा सख्त। कैसे बनेगी सख्त? तो Mrs Fitz proposes a plan to switch their bodies so that Mrs Fitz takes her place without her family knowing. Mrs Pearson is hesitant at first, but then Mrs Fitz convinces her for it. तो मिसेस फिट्स ने ना थोड़ा मैजिक वगैरह भी सीख रखा होता है।
ठीक है, तो मिसेस फिट्स क्या बोलती है, एक प्लान प्रपोज करती है। ये देख, एक काम करते हैं, मान लो बच्चों यहाँ पे मेरी एक फ्रेंड खड़ी है, ठीक है, वो क्या बोल रही है कि तान्या तू मेरी बॉडी में आ जा, मैं तेरी बॉडी में आ जाती हूँ, है ना, अपन प्लेस स्विच कर लेते हैं। तो अभी मान लो कि मेरी बॉडी में कोई और आ गया है, तो तुम्हें शक्ल से तो तान्या मैम ही दिखेंगी, बट वो होगा कोई और, है ना। तो हो सकता है जो तान्या मैम नहीं भी बोलती हो वो वो भी बोल दे, राइट। तो मिसेस फिट्स भी ये प्लान स्विच कर रही है कि भाई देख एक काम करते हैं, तू वैसी भोली है, तुझसे कुछ बोला नहीं जाएगा, तू इतनी इनोसेंट है, है ना, तो अब तू क्या कर, एक काम कर, तू मेरी बॉडी में आ जा, मैं मैजिक से कर देती हूँ, मैं तेरी बॉडी में आ जाती हूँ, तो तेरी फैमिली मेम्बर्स को यही लगेगा कि मिसेस पियर्सन है, बट मैं बोलूँगी उन्हें जो बोलना है ना, मैं तेरी बॉडी में जाकर उन्हें सब मजा चखा दूंगी। तो पहले पहले तो वो बहुत झिझकती है मिसेस पियर्सन के, नहीं ऐसे कैसे ये वो, बट फिर उसके बाद मिसेस फिट्स उन्हें कन्विंस कर Mrs Fitz perform her magic that she had learn from the east. तो वो अपना मैजिक परफॉर्म करती है जो वो ईस्ट साइड से सीख कर आई थी, एंड उनकी जो पर्सनालिटी है वो चेंज हो जाती है, ठीक है, शक्ल वही रहती है, पर्सनालिटी चेंज ना, एक तरीके से आत्मा बोल लो हमारी हिंदी की भाषा में, ठीक है, तो पर्सनालिटी चेंज। अब अब यहाँ पर क्या है ट्विस्ट, अब स्विच हो गया है प्ले। अभी तक जो मिसेस फिट्स थी वो हो गई है मिसेस पियर्सन, और जो मिसेस पियर्सन थी वो हो गई है मिसेस फिट्स। तो शक्ल सेम है बट अंदर से personality switch. Now Mrs Fitz is actually in Mrs Pearson body and vice versa, ठीक है। तो अब मान लो यहाँ पर पियर्सन बैठी थी, यहाँ पे फिट्स बैठी थी। अभी क्या है, दोनों वहीं पे बैठी हैं, दोनों की बॉडीज वही हैं, बट अंदर से पर्सनालिटी स्विच हो गई है, है ना। अब अगर आप मिसेस फिट्स को देखोगे तो वो बहुत ही भोली इनोसेंट की तरह बात करेगी, क्योंकि अंदर से वो मिसेस पियर्सन है। और मिसेस पियर्सन को देखोगे तो शक्ल वही है, बट अब वो तेज तरार है। तो अब ये क्या होगा, ये जाएंगी अपने घर, इनके बीवी बच्चे ऑब्वियसली शक्ल तो वही है, कुछ डाउट होगा नहीं, बट जो वो बोलेंगी ना अब मजा आएगा। देखो, now the new Mrs Pearson tell Mrs Fitz to go to her house for the time being. अभी वो क्या बोल रही है, अभी यहाँ पर ये जो है मिसेस पियर्सन है ना, तो वो क्या बोलती है, वो बोल रही है कि भाई देख अब मैं तेरे घर पर हूँ, ठीक है, मैं तेरे घर पर हूँ, तू चली जा मेरे घर। समझ में आ रहा है ना, कंफ्यूज तो नहीं हो रहे? बिल्कुल अपोजिट रोल हो गया है। जैसे ही मिसेस फिट्स मिसेस पियर्सन की बॉडी में आई, वो बोलती है कि अब मैं यहीं पर हूँ, तेरे बीवी बच्चों को मैं देख लूँगी, तू मेरे घर चली जा, कि वो आने वाले होंगे, फिर उन्हें मेरी शक्ल तो दिखेगी ऑब्वियसली, मैं हूँ उनके लिए माँ, है ना, तो तू मेरे घर चली जा। तो वो उसे अपने घर भेज देती है। अब आगे क्या होता है, एट दिस मोमेंट, उसी मोमेंट पे जो इनकी बेटी होती है डोरिस पियर्सन, वो आती है बेटा अंदर, ठीक है, एंड वो क्या बोलती है, चाय मांगती है अपनी मम्मी से और ऑर्डर करती है कि मेरी जो येलो सिल्क की ड्रेस है वो फटाफट से प्रेस कर दो, ठीक है, ऐसे ऑर्डर देती है। She gets shocked at the sight of her mother smoking.
अब वो क्या देखती है, वो देख रही है उसकी मम्मी स्मोक कर रही है। ये यार ये तो आज तक नहीं हुआ, ये कैसे हो रहा है? अब एक्चुअल में बच्चे वो उसकी मम्मी नहीं है, मम्मी के अंदर कौन है, मिसेस फिट्स है, है ना। तो वो उन्हें मजा चखा रही है। तो अब वो बहुत ज़्यादा शॉक हो जाती है, बोलती है ये क्या हो रहा है, है ना। तो उसकी मम्मी भैया स्मोक कर रही होती है। And from there the argument begins, और फिर उनके बीच में आर्ग्यूमेंट्स शुरू हो जाते हैं, where Mrs Pearson insult Charlie Spence, the guy she is about to go out with. Charlie Spence कौन होता है, डोरिस का बॉयफ्रेंड होता है, ठीक है। उसके साथ बाहर डेट पे जाने वाली होती है, तभी ये ड्रेस प्रेस कर रही होती है, बट मिसेस पियर्सन बहुत बेइज्जती कर देती है, है ना। मिसेस पियर्सन की बॉडी में एक्चुअली में कौन बेइज्जती कर रहा है, मिसेस फिट्स। बोलती है उसके साथ क्या जाओगी, ना तो उस पर शक्ल है ना अकल है, है ना। तो बहुत बेइज्जती कर देती है, रुला देती है बिल्कुल इसको, डोरिस को। अब अगर एक्चुअल में मिसेस पियर्सन इनकी माँ होती तो उन्हें दया आ जाती कि अरे अरे मेरी बेटी रो रही है, बट ये तो सिर्फ शक्ल है उनकी माँ की, अंदर तो कोई और ही है, उसे दया नहीं आ रही, है ना। वो उसे मजा चखा रही है। तो वो चार्ली स्पेंस की भर भर की भर भर के बुराई करती है, ठीक है, एंड उसे डोरिस को रुला देती है। डोरिस लीव्स क्राइंग, तो वो रोती रोती चली जाती है। एंड जो अब बेटा आता है, अब आती है उसकी बारी, अब बेटा आता है अंदर घर में, asking for tea and something to eat. अब वो क्या बोलते हैं मम्मी को, चाय दे दो, कुछ खाने को दे दो। He too is amazed at having come home to see that there is nothing to eat. तो वो भी शॉक्ड हो जाते हैं कि अभी तक मम्मी ने खाना नहीं बनाया, ठीक है, ना ही चाय बनाई। Upon asking if anything is wrong, तो वो अपनी मम्मी से पूछते हैं क्या हो गया मम्मी, कुछ गलत वलत है क्या, कुछ हो गया क्या? Mrs Pearson tells him that she had never felt better. कहते क्या गलत हो गया, मुझे तो आज से ज़्यादा बेटर कभी फील ही नहीं हुआ। तो वो अब यहाँ पर ना सबके उल्टे जवाब देंगी। मिसेस पियर्सन जो एक्चुअल वाली थी वो तो बहुत भोली थी, जो अभी क्या है मिसेस फिट्स की बॉडी में उनके घर पे बैठी हुई है मस्त, है ना। तो यहाँ पर <coughs> जो मिसेस पियर्सन की बॉडी में मिसेस फिट्स है वो हर बात का उल्टा जवाब दे रही है, है ना। तो बोल रहे भाई कुछ हो गया, मुझे क्या होगा, है ना, मुझे तो आज से कभी बेटर फील ही नहीं हुआ। आगे देखो, <coughs> sorry guys, I am like really having a bad cough. Cyril gets annoyed, अब वो बहुत ज़्यादा एनॉय हो जाता है, बोलता है यार ये क्या, ये क्या बिहेवियर है मम्मी का। And Doris join him where they are told that Mrs Pearson might even take the weekend off. Mrs Pearson क्या बोलती है, देखो मैंने कुछ नहीं बनाया, ठीक है, और ऐसा भी हो सकता है कि मैं वीकेंड पे भी कुछ ना बनाऊँ। तो अभी ये दोनों भाई बहन शॉक्ड हो जाते हैं कि भाई आखिरकार हमारी मम्मी को हो क्या गया, क्योंकि ऐसा होता है ना बच्चों, जो आप आपके साथ अच्छा बिहेव कर रहा है कर रहा है कर रहा है, फिर हम उसका फ़ायदा उठाते हैं, है ना, और फिर जब एकदम से उसका रवैया बदलता है तो हम लोग शॉक्ड हो जाते हैं। तो वही चीज़ इनके साथ हो रही है। नेक्स्ट, अब भाई नेक्स्ट किसकी बारी है, इनके पतिदेव की। तो नेक्स्ट आते हैं जॉर्ज पियर्सन, और वो भी शॉक्ड हो जाते हैं कि उनकी बीवी क्या कर रही है, मस्त डे ड्रिंकिंग कर रही है, मस्त पी रही है, वो कर रही है, पी रही है। वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाते हैं कि दिन में पी रही है, He announces that he has some special match at the club. अब वो आकर क्या बोलते हैं कि मेरा ना क्लब में, ठीक है, जो सोसाइटी का क्लब है उसमें कोई स्पेशल मैच है एंड मैं आप मतलब ये दोपहर की चाय मैं यहाँ पर नहीं पीऊँगा। On being told there is no tea, तो वो बोलती है हाँ चाय है भी नहीं। He gets annoyed again, तो ये अनॉय हो जाते हैं कि भाई ये किस तरीके से बात कर रही है। Mrs Pearson mocks him for getting annoyed and not getting something he didn't actually want. Line का क्या मतलब है? मिसेस पियर्सन जो है वो उन्हें बहुत सुनाती है। एक्चुअल में उनकी बीवी नहीं है मिसेस मिसेस फिट्स क्या बोल रही है उनको? बोल रही है एक बात बताओ, तुम अंदर आए, तुमने बोला तुम्हें चाय नहीं पीनी, मैंने बोला चाय बनी भी नहीं है, फिर तुम इरिटेट क्यों हो रहे हो? मतलब तुम ये चाहते हो कि तुम चाय पियो या ना पियो, चाय बनी होनी चाहिए। तो वो यही बोल रही है कि भाई at not getting something he didn't actually want, कि उन्हें चाय चाहिए भी नहीं थी और चाय मिली ही नहीं, तो इसलिए वो और इरिटेट हो रहे हैं। जब तुम्हें चाहिए ही नहीं, है ना। जब अगर मैं घर पर आऊँ, मैं बोलूँ अरे मुझे आज खाना नहीं खाना, मम्मी बोले हाँ खाना बना भी नहीं है, और मैं इरिटेट हो जाऊँ कि खाना क्यों नहीं बना, तो भाई जब तुम्हें खाना ही नहीं था तो तुम इरिटेट क्यों हो रहे हो, ये वाली बात है। She tells him about the names they call him at the club. वो उन्हें और और ज़्यादा जलील करती है अपने पति को, बोलती है ये क्या तुम क्लब चले आते हो रोज़, तुम्हें पता है वहाँ पे तुम्हें कोई पसंद नहीं करता, सब तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं और तुम्हें लगता है तुम्हारी वहाँ पे बहुत शान है, बहुत इज्जत है, तुम्हें अलग अलग नाम से बुलाते हैं क्लब्स में। She further taunts him that this would not have happened had he stayed at home once in a while. बोलती है ऐसा पता है नहीं होता अगर तुम कभी घर पे भी बैठते, जब देखो वो क्लब चले जाते हो, क्लब में तुम्हें अलग अलग नाम से बुलाते हैं, तुम्हारी ज़रूरत भी नहीं होती तब भी तुम उठ के चले आते हो, घर पे बैठते तो एटलीस्ट तुम्हारी वो इज्जत तो करते। इस तरीके से वो उन्हें टॉन्ट कर रही है। After a while Mrs Fitz enters. अब थोड़ी देर में क्या होता है, मिसेस फिट्स की एंट्री होती है। अब एक्चुअल में मिसेस फिट्स कौन है? उनकी मम्मी, है ना। मिसेस फिट्स की बॉडी के अंदर कौन है? मम्मी। तो मम्मी से रहा नहीं जा रहा होगा घर पे, देखना चाहती होगी क्या हो रहा है वहाँ मेरे परिवार के साथ, तो आ गई। बट अब उनके घर वालों को क्या लग रहा है कि ये मिसेस फिट्स क्यों आके खड़ी हो गई, है ना। Interferes in their family matters. Interfere मतलब उसे दिख रहा होगा कि मेरे बच्चों के साथ कैसा बिहेव कर रही है, तो भाई उसे फिर से दया आ गई, तो वो इंटरफेयर करने लगती है, है ना। बट उसके बच्चे अब क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं भाई तुम दूर रहो, तुम क्यों इंटरफेयर कर रही हो। उन्हें नहीं पता ना कि इनकी बॉडी में हमारी मम्मी है इसलिए हमारी साइड ले रही है। तो जॉर्ज बहुत ज़्यादा अनॉय हो जाता है जब मिसेस फिट्स उन्हें कॉल मतलब उन्हें नाम से बुलाती है। But just like it had been happening all day, Mrs Pearson barges in to bring George on track. तो फिर से मिसेस पियर्सन क्या करती है, जॉर्ज को बोलती है तमीज से बात करो मेरी दोस्त। अरे आज तक जिस औरत ने आवाज़ नहीं उठाई उसके मुंह से ये सब सुनते वो लोग शॉक्ड हो रहे हैं। उन्हें तो नहीं पता ना कि भाई है तो हमारी बीवी बट अंदर कोई और है।
आगे Doris enters the scene and she too is not very pleasant to see Mrs. Fitz. Mrs. Pearson brings her on track too. तो डॉरिस आती है, वो भी मिसेस फिट्स से बदतमीजी से बात करती है, मिसेस पियर्सन उसे बता देती है। एट दिस पॉइंट, अब एट दिस पॉइंट क्या होता है, जो मिसेस फिट्स होती है, जो कि एक्चुअल में मिसेस पियर्सन है, loses her cool and ask the family member to excuse the two friends for a moment. अब वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है अपनी फैमिली के साथ ऐसा बर्ताव देखते है ना, कहीं ना कहीं वो उसे, उन्हें पता है कि भाई ये सही कर रही है, बट वो बहुत इरिटेट होती है क्योंकि उसे पता है कि उसकी फैमिली तो यही समझेगी ना कि ये सब मैं कर रही हूँ। तो वो जो एक्चुअल में मिसेस पियर्सन है, शक्ल लेके, वो बोलती है आप प्लीज़ जाओ, मुझे अपनी फ्रेंड से अकेले में कुछ बात करनी है। She promises them that she knows how to make the situation better. और वो उन्हें प्रॉमिस भी करती है कि आप चिंता मत करो, ये जो आपको लग रहा है कि मिसेस पियर्सन यानी कि आपकी बीवी को, मम्मी को क्या हो गया, वे ठीक हो जाएगा, please. Mrs Fitz ask Mrs Pearson to switch their bodies. तो अब जब सब बाहर चले आते हैं तो वो जो एक्चुअल मिसेस पियर्सन होती है बोलती है भाई वापस मुझे मेरी बॉडी में लाओ, क्योंकि तुम ऐसा बर्ताव कर रही हो मेरी फैमिली के साथ, अब मुझे वापस आना है, बहुत हो गया। Mrs Fitz resist at first. Resist मतलब मना करती है, बोलती है अभी थोड़ी देर और रुक जाओ, है ना, अभी मैं तुम्हारी बॉडी में हूँ, मुझे इन्हें सही करने दो, रुक जाओ अभी। बट नहीं, वो जिद करती है तो वो मान जाती है। दे रिपीट द प्रोसेस. अब वो दोबारा से वो मैजिक करते हैं दोनों अपनी अपनी बॉडीज़ में आने के लिए, और दोनों अपनी अपनी बॉडीज़ में आ जाते हैं। अब जो अब अपनी अपनी बॉडी है दोनों के पास, अब जो मिसेस फिट्स होती है ना, वो एक्सप्लेन करती है मिसेस पियर्सन को कि how important it is for her to be a bit dominating once in a while. बोलती है कि देखो ये जो भी मैंने तुम्हारी बॉडी में जाके किया ना, ये तुम्हें खुद को करना है, है ना, क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि वंस इन अ वाइल तुम डोमिनेट करो उन्हें, वंस इन अ वाइल अपना थोड़ा सा you know रुतबा सा दिखाओ उन्हें, to establish her control and respect, ताकि वो तुम्हारी इज्जत करे। अगर तुम ऐसे भीगी बिल्ली की तरह कुछ भी सुनती जाओगी तो ये तुम्हें कुछ भी सुनाते जाएंगे, है ना, तुम्हें हाउस मेड की तरह ट्रीट करेंगे, जबकि उन्हें भी इज्जत से ट्रीट करना चाहिए। अब उसके बाद क्या होता है, उनकी पूरी की पूरी फैमिली आती है, पियर्सन सजेस्ट करती है कि चलो रमी खेलते हैं और आज का खाना बच्चे बनाएंगे। तो भाई एवरीवन इंस्टेंटली एग्री, सब तुरंत मान जाते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है, है ना, क्योंकि भाई अपनी मम्मी से ऑब्वियसली डर जाते हैं, क्या हो गया हमारी मम्मी को, सब तुरंत मान जाते कि हाँ हाँ हम सारे फैमिली डे मनाएंगे, आज सब साथ बैठेंगे, कोई कहीं नहीं जाएगा और खाना बच्चे बनाएंगे, ठीक है। And they are a bit relieved, और वो रिलीव भी होते हैं कि फाइनली हमारी मम्मी नॉर्मल हो गई। Mrs Fitz exit and the play ends. और इसी में मिसेस फिट्स जो होती हैं एग्जिट करती हैं और प्ले हमारा यहीं पे खत्म हो जाता है। समझ में आया? तो ये था आपका पूरा का पूरा प्ले। इसमें mostly importance of mother, you know, इसको हाईलाइट किया गया है, बताया गया है कि किस तरीके से हमारी मम्मियाँ हमारे लिए बहुत चीज़ें करती हैं और हम उनको उतनी इज्जत या उतना रिस्पेक्ट नहीं करते।
ठीक है, चलिए अब इसी के साथ बेटा जी हम कर लेंगे पहले आपके एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर, फिर थोड़े से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर। तो देखो यहाँ पे लिखा है कि ये जो प्ले है 1950 में लिखा गया है, बहुत ही ह्यूमरस है, बहुत ही सटायर इसमें you know, एक तरीके से पोर्ट्रे किया गया है किस चीज़ के ऊपर, स्टेटस ऑफ मदर के ऊपर। ठीक है, तो इसमें क्या क्या इशू है जो बताए गए हैं, तो आप बोलोगे the play has thrown light upon the crucial and common life issue. बहुत ही आम जो लाइफ इश्यूज है, है ना, आ, भले ही वो आम है, कॉमन है, बट वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्रूशियल है। The first and foremost, foremost मतलब इंपॉर्टेंट, कि जो पहला कंसर्न है ना वो क्या है, the plight of housewives in a household, कि घर में हाउसवाइफ्स के साथ कैसा बर्ताव किया जाता है, उनका दुख क्या है। जो भी हस्बैंड और बच्चे होते हैं आठ घंटे की शिफ्ट करके आते हैं और वो जो हाउसवाइफ चौबीस घंटे की एफर्ट मारती है, शिफ्ट करती है, उसे निग्लेक्ट कर देते हैं, है ना, जस्ट because अपनी लाइफ कंफर्टेबल बनाने के लिए। बच्चे स्कूल से आते हैं, कॉलेज से आते हैं, जॉब से आते हैं, मम्मी पानी, मम्मी खाना, मम्मी ये, मम्मी फलाना, ठीक है, बट वो ये नहीं देख रहे कि मम्मी सुबह उठ के तुम्हारा भी लंच पैक कर रही है, ब्रेकफास्ट भी दे रही है, यहाँ भी कर रही है, कपड़े भी धो रही है। तो it is like a twenty four hours shift. Okay, A housewife constantly does work she is never appreciated and accounted for. The other subject being talked about in the lesson is the reason why a housewife efforts are overlooked. तो एक रीजन ये है, दूसरा दूसरा जो कारण, दूसरा आ, जो मुद्दा यहाँ पर उठाया गया है वो ये है कि क्या कारण है कि इनके साथ ऐसा बर्ताव होता है, because they never speak about what they do. इसलिए होता है क्योंकि मम्मियाँ ना कभी भी बोलती नहीं है कि वो क्या कर रही है, है ना। वंस इन अ वाइल उन्हें थोड़ा सा बोलना चाहिए, जताना चाहिए, बट मम्मियाँ क्या करती हैं, बस करती रहती हैं, बदले में कुछ भी मांगती नहीं है। They don't even speak up for the respect, अपनी रिस्पेक्ट के लिए भी आवाज़ नहीं उठाती हैं क्योंकि वो नहीं चाहती कि उनकी फैमिली को कोई तकलीफ, कि वो नहीं चाहती कि उनकी फैमिलीज एक अनकंफर्टेबल एनवायरनमेंट में। ठीक है, next one more issue that has been highlighted, एक और इशू है जो हाईलाइट हो रखा है, वो आप बोल सकते हो कि mothers and wife shower love unconditionally and unapologetic, यानी कि जो उनका प्यार होता है ना, हम जैसा भी बर्ताव कर ले वो सेम ही रहता है। उनका प्यार जो है ना वो वन वे है, वो बदले में हमसे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते। एक तरफा प्यार की ताकत तुम क्या जानो, तो उसकी भी एक अलग ही बात है। तो वो रिटर्न में कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं करते, ठीक है, even if it's the simple thing. एक सिंपल सी थिंग कि बहुत बार मम्मियाँ चाहती है कि उनकी फैमिली उनके साथ टाइम स्पेंड करे। हम लोग हमारे दोस्तों के साथ बाहर चले आते हैं ना, आप लोग खुद बताओ, दोस्तों के साथ चले आएंगे, यहाँ चले आएंगे, वहाँ चले आएंगे, बट फैमिली के साथ। तो यहाँ पर वही वाली बात है। The lesson talks about how precious mothers and housewives are and how they deserve a lot more than that is. अब इसको पढ़ने के बाद जाना and spend a day with your mother. चलो, do you think, अब आपको क्या लगता है, कि बेसिक, अच्छा एक और बात मुझे कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताना कि अभी तक कभी हमने इस कहानी में पढ़ा, आप उससे कितना रिलेट करते, मतलब ten percent, twenty percent, fifty percent कितना है जो आप लोग इससे रिलेट कर पाते हो कि आप भी अपनी मम्मियों के साथ ऐसी ही करते हो, या आपके घर पर ऐसी होता है, या आप भी उनके एफर्ट्स कहीं ना कहीं निगलेक्ट करते हो, है ना। तो एक बार ये ये कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने इससे रिलेट किया क्या नहीं। So do you think it caricatures these issues or do you think that the problem it raises are genuine? How does the play resolve the issues? You agree with the resolution? बोला है कि क्या इस प्ले में जो भी प्रॉब्लम्स अराइज हुई हैं क्या वो जेन्युइन है, ठीक है, और क्या वो प्रॉब्लम इसमें सॉल्व की गई है। तो आप बेसिकली बोल सकते हो कि जो मिसेस फिट्स का कैरेक्टर्स है वो एक तरीके से ना बहुत ज़्यादा ओवर करके दिखा रखा है, ठीक है। Put not the issues but her character suits, because whatever she enacts that all is for betterment of Mrs. Pearson. The problem raised are genuine because it gives the genuine picture and condition of the family in 50s. तो बेसिकली आप यहाँ पे बता सकते हो कि भाई मिसेस फिट्स का कैरेक्टर है ना वो थोड़ा सा ओवर करके दिखाया है ना। यहाँ पे कह रही कि इश्यूज का मतलब क्या है कि किसी भी चीज़ को एग्जैजरेट करा हो, ओवर किया हो। तो बोला गया है कि आपको लगता है कि इन इश्यूज को बढ़ा चढ़ा के बताया गया है, तो हमने बोला कि नहीं, इश्यूज को तो बढ़ा चढ़ा के नहीं बताया गया है, बट जो मिसेस फिट्स का कैरेक्टर है ना उसे थोड़ा सा ओवर करके बढ़ा चढ़ा कर बताया गया है। बट जो भी मिसेस फिट्स कर रही है वो बेटरमेंट के लिए ही है, उनके कैरेक्टर को सूट कर रहा है, वो मिसेस पियर्सन के लिए बेटरमेंट के लिए ही करती हैं। और रही प्रॉब्लम्स की बात, तो प्रॉब्लम्स ऑफ कोर्स जेन्युइन है, क्योंकि एक जेन्युइन पिक्चर देती है कि फिफ्टीज़ में, फिफ्टीज़ में क्या अभी भी एक मदर की कंडीशन एक हाउस होल्ड में कैसी होती है। हाँ जी, अब जो हमारा यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि how does the play resolve, कैसे प्ले ने इन इश्यूज को सॉल्व करा, तो आप बोलोगे बहुत ही ड्रामेटिकली तरीके से करा। As whenever someone in problem wishes to be someone mightier to face. ऐसा होता है ना कि जब भी हम किसी प्रॉब्लम में होते हैं तो हम अपने मन में सोच रहे थे काश हम ऐसे होते, अगर हम ऐसे होते तो ये प्रॉब्लम नहीं होती। तो उसी तरीके से इस प्ले को किया गया है, है ना, कि काश मिसेस फिट्स की तरह मैं होती तो मिसेस फिट्स ही उनकी बॉडी में आ गई एंड स्किलफुली प्रॉब्लम को सॉल्व किया। The same happened in the play and the issues are resolved. I do agree because true realization can only eradicate the for over. Next, if you were to write about these issues today, what are some of the incident, example and problems you would think as relevant? अब इसमें आपको कुछ examples बताने हैं, ठीक है, कि अगर आप इन issues के बारे में आज आज के बारे में सोचो तो आप क्या examples हैं जो बता सकते हो। तो ये completely आपके ऊपर है, बट आप एक बार इसको रीड कर लेना, that is what I would suggest, ठीक है। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं हम लोग। Is drama a good medium for conveying a social message?
क्या ड्रामा एक अच्छा मीडियम है, आपको लगता है एक अच्छा आ, साधन है सोशल मैसेज को कन्वे करने का? तो बिल्कुल हाँ है। बहुत पहले से लोग थ्रू वेरियस ड्रामाज या नुक्कड़ नाटक के थ्रू, है ना, लोग क्या करते आए हैं, वेरियस तरीके के सोशल मैसेजेस देते आए हैं। ओके, जब भी हम किसी को डायरेक्ट जाकर ज्ञान देते हैं ना, तो लोग उसे इग्नोर कर देते हैं, है ना, लोग चिढ़ जाते हैं, लोग एनॉय हो जाते हैं। बट ड्रामा क्या एक तरीके से प्रेजेंटेशन है, है ना, एक तरीके से एक मूवी की तरह हम उनको दिखाते हैं कि देखो ऐसी चीज़ें हो रही हैं, तो उसका इम्पैक्ट लोगों के दिमाग पे ज़्यादा पड़ता है। ऑल राइट, ये एक बारी रीड कर लेना, ठीक है, एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर्स एक बारी रीड कर लेना, मैं स्लाइड्स भेज दूंगी टेलीग्राम पे। Let's move to the previous year question answers जो पहले पहले भी आ रखे हैं। Who is Mrs Fitz, what does she advise Mrs Pearson? तो आप बोलोगे कि मिसेस फिट्स मिसेस पियर्सन की नेबर और दोस्त है, वो एक फॉर्च्यून टेलर है, ठीक है, जिन्होंने अपनी जो आर्ट है, जो मैजिक है, वो ईस्ट साइड से सीखा है, और वो मिसेस पियर्सन को बताती है कि उनका जो फॉर्च्यून है ना, वो किसी भी तरीके जा सकता है, उनके फेवर में भी हो सकता है, उनके अपोजिट मतलब अपोज भी हो सकता है। विद एफर्ट एंड काउंसिल, कि अगर वो थोड़ा सा एफर्ट लगाए या जो उन्हें बोला जाए वो उन्हें फॉलो करे, तो सिचुएशन जो है उनके फेवर में भी आ सकती है। She advised her to assert herself as the boss of the house. उन्हें एडवाइस करती है कि थोड़ा सा डोमिनेटिंग बनो और अपनी बात आगे रखो as the boss of the house. What was Mrs Pearson reaction to Mrs Fitz advice? बोला गया है बच्चों मिसेस पियर्सन का रिएक्शन क्या है मिसेस फिट्स की एडवाइस के ऊपर। तो मिसेस पियर्सन बोलती है कि ये इजी नहीं है, मैं अपनी फैमिली मेंबर्स को you know इस पोजीशन में डालूँ, अनकंफर्टेबल करा दूँ, because I love them so much, तो मैं नहीं चाहती उन्हें मेरी वजह से किसी भी प्रकार की तकलीफ आए। She knew that they were thoughtless, उन्हें पता था कि उनके फैमिली मेंबर थॉटलेस है, उनके बारे में सोचते नहीं है, बहुत ज़्यादा सेल्फिश है, बट तब भी वो उन्हें बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट देना नहीं चाहती थी। Next, what was Mrs Fitz opinion of Mrs Pearson's attitude? Mrs Fitz का क्या ओपिनियन था मिसेस पियर्सन के लिए उनके एटीट्यूड को देखते हुए? तो वो बोलती थी कि भाई तुम्हारा जो एटीट्यूड है ना बहुत ही ज़्यादा दबा हुआ है, है ना। Mrs Fitz said that Mrs Pearson family was undoubtedly spoiled, कि तुम्हारा एक तो एटीट्यूड दबा हुआ है, ऊपर से तुम्हारी जो फैमिली है पूरी की पूरी स्पॉइल, पूरी की पूरी खराब है, तुमसे इतना ज़्यादा सेल्फिश है, तुमसे इतने काम निकलवाती है और तुम अपने लिए स्टैंड तक नहीं ले पाती हो, ठीक है। कि अभी अगर तुम्हारा जो एटीट्यूड है, तुम्हारा बिहेवियर है ना, बेसिकली वो किसी काम का नहीं है, ठीक है। तुम बस उनकी नीड्स को पूरा कर रही हो, उनके ऑर्डर्स ले रही हो, उनके घर पर रह रही हो हर रात को, और वो अपना बाहर जा रहे हैं एंजॉय कर रहे हैं, तो तुम उनके लिए कुछ भी मायने नहीं रखती हो।
What does Mrs Fitz offer to do for her? Mrs Fitz ने क्या ऑफर करा कि हम लोग क्या कर सकते हैं? तो मिसेस फिट्स ने सेंस कर लिया कि मिसेस पियर्सन बहुत ही ज़्यादा जेंटल है, अच्छी है, सबमिसिव है, यानी कि दब जाती है, थोड़े से दबे हुए स्वभाव की है, जेनरस है, काइंड है, तो वो अपनी फैमिली को टैकल नहीं कर सकती, है ना, वो नहीं सुधार सकती। तो मिसेस फिट्स ने ऑफर करा कि एक काम करते हैं, इन्हें रियलाइज़ तो कराना ही है कि ये क्या गलती कर रहे हैं, ठीक है, तो हम अपनी बॉडीज़ को चेंज कर लेते हैं और फिर दोबारा से चेंज कर लेंगे जब ये पूरा प्रोसेस हो जाएगा। Next, how did the two women react after their bodies were change? तो जब उनकी बॉडीज बच्चों चेंज हो गई, उन्होंने रिएक्ट कैसे करा? When Mrs Pearson looked down at herself in Mrs Fitz body, she gave a scream of fright. जैसे ही बॉडी बच्चों स्विच हुई और मिसेस पियर्सन ने देखा कि अरे मैं मिसेस फिट्स की बॉडी में, वो एकदम से चीख पड़ी। On the other hand Mrs Fitz is rather pleased. Mrs Fitz को तो पता ही था क्या होना है, उसी ने तो मैजिक किया है, तो वो मिसेस पियर्सन की बॉडी में जाके बड़ी मस्त थी, ठीक है, एकदम प्लीज, एकदम कूल थी। उसे फील हो रहा था कि जो ट्रांजिशन है, जो ये स्विच करना हुआ है बॉडीज का, वो बहुत ही नीट हुआ है, ठीक है, कि that she did not even know that she had it in her. तो पता भी नहीं था कि ये वो कर सकती है ना, कोई पहचान ही नहीं सकता, इतना ज़्यादा नीट हो। तो दोनों के अपोजिट रिएक्शन थे, मिसेस पियर्सन चौंक गई और वो बिल्कुल शांत थी। Next, what is Doris first reaction on seeing her mother, why? Doris का पहला रिएक्शन क्या था अपनी मम्मी को देखने के बाद और क्यों? Doris was taken aback to see her mother smoking. Taken aback मतलब सरप्राइज, शॉक्ड हो गई वो अपनी मम्मी को स्मोक करते हुए देख के, कार्ड्स खेलते हुए देख के। जब डोरिस ने अपनी मम्मी से पूछा आप क्या कर रही हो, तो वो और ज़्यादा शॉक हो गई अपनी मम्मी का आंसर सुन के। आंसर क्या था? सीलिंग को वाइट वॉश कर रही हूँ, है ना, टॉन्टिंग वे में कि भाई तुझे दिख नहीं रहा मैं क्या कर रही हूँ, मुझसे पूछ कैसे। तो moreover her conduct was not nervous and apologetic but cool. अभी क्या था, मोर ओवर उनका जो बोलने का तरीका था वो बिल्कुल भी सबमिसिव नहीं था, बिल्कुल भी नर्वस होके नहीं बोला, कूल तरीके से, है ना, बिल्कुल कि मैं सॉरी ही नहीं हूँ, दिख नहीं रहा मैं क्या कर रही हूँ, वाइट वॉश कर रही हूँ। ओके नेक्स्ट, चलो तो यहाँ पे बच्चों पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो हमारा ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। आई होप आपके लिए ये क्वेश्चन आंसर्स भी यूजफुल रहेंगे, इनको एक बारी याद कर लेना, ठीक है। मैं आपको स्लाइड्स telegram पे भेज लिंक है, बाकी कोई भी डाउट है, कोई इन पर्टिकुलर दिक्कत है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much everyone, I will see you guys later, bye bye.